Madhya Pradesh कोंग्रेस के सीनियर नेता कांतिलाल भूरिया ने कहा है, बीजेपी के नेता राम मंदिर निर्माण के चंदे के पैसे से शराब पीते हैं। भूरिया के बयान से सियासी घमासान मच गया है।
एक तरफ जहां बीजेपी राम मंदिर निर्माण में चंदा जुटाने में जुटी है, तो कोंग्रेस चंदे पर सवालिया निशान खड़े कर रही है। दिग्विजय सिंह समेत कई कोंग्रेस नेताओं ने चंदे का हिसाब मांगा है। तो अब मध्य प्रदेश कोंग्रेस के सीनियर नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री कांतिलाल भूरिया ने बीजेपी नेताओं के चंदे के पैसे से शराब पीने की बात कहकर सियासी भूचाल मचा दिया है।
घर घर भाजपा के छूट भये नेता जा रहे हैं, लावा मंदिर बनाना, मंदिर बनाना, पैसा इकट्ठा कर रहे और वो फिर शाम को जाके नदी पे जाके दारू पी रहे, वो भगवान मंदिर के बनाने की बात कर रहे हैं। और वो
राम मंदिर निर्माण में चंदे को लेकर बीजेपी नेताओं पर बड़ा और तीखा हमला करने वाले ये हैं कोंग्रेस के सीनियर नेता कांतिलाल भूरिया। राम मंदिर निर्माण में 1 लाख चंदा देने वाले दिग्विजय सिंह के करीबी और पूर्व केंद्रीय मंत्री से लेकर मध्य प्रदेश कोंग्रेस के अध्यक्ष रह चुके कांतिलाल भूरिया के इस बयान के बाद मध्य प्रदेश में सत्ता से लेकर संगठन तक के नेताओं ने पूरी की पूरी कोंग्रेस को राम विरोधी बता दिया है।
भूरिया जी केवल राजनीतिक नौटंकी करके राम मंदिर के निर्माण में अड़ंगा डालना, ये आपके पूर्वजों ने, कांग्रेसियों ने भी कईयों ने काम किया। सोनिया जी नहीं चाहती कि राम मंदिर निर्माण हो, इसलिए यदा कदा आपके लोग बयान देते रहते हैं। लेकिन तथाकथित लीगी नेता और जिन्ना को अपना आदर्श मानने वाले दिग्विजय सिंह जी ने भी अयोध्या के राम मंदिर के लिए धन दिया है।
कांतिलाल भूरिया जी ने ये शर्मनाक बयान दिया है। मैं उन्हें कहना चाहता हूं, कोंग्रेस के नेताओं को कहना चाहता हूं, ये भाजपा का अभियान नहीं है और ये चंदा वसूली नहीं है। ये है कार सेवा उस स्थान के लिए जो हमारे आराध्य का जन्म स्थान है। राम हमारा भगवान है, राम हमारा मान है, राम हमारा सम्मान है।
हाल ही में मध्य प्रदेश कोंग्रेस ने राम भक्ति दिखाते हुए मंदिर के चंदे को लेकर जागरूकता अभियान चलाया था। इस अभियान के जरिए कोंग्रेस ने लोगों से ये भी कहा था कि जो लोग राम मंदिर के लिए चंदा देना चाह रहे हैं वो सीधे मंदिर ट्रस्ट के खाते में जमा करें, किसी बीजेपी नेताओं को ना दें। लेकिन अब कांतिलाल भूरिया के बयान के बाद दूसरे कांग्रेसी भी चंदे का हिसाब मांग रहे हैं।
पर तारीख नहीं बताएंगे।
ये बात सत्य है अपनी जगह कि पहले भी बहुत बड़े पैमाने पर इन्होंने पैसा इकट्ठा किया था, लेकिन वो पैसा कहाँ गया उसका आज तक हिसाब नहीं दिया। इसके बाद घर घर जाकर अब पैसा इकट्ठा कर रहे हैं। इनको किसने अथराइज किया है? इसका मतलब साफ है कि ये पैसे का दुरुपयोग होगा।